Hello friends, welcome back to my channel Lata's garden and blog. तो फ्रेंड्स, अभी अगस्त का महीना जाने वाला है और सितंबर का महीना आने वाला है। तो आप सितंबर के महीने में कौन कौन से प्लांट की कटिंग अभी आसानी से लगा सकते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं वही सब बताने वाली हूँ कि आप अभी कौन कौन से प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये है मासरोज पोर्टुलाका और पर्सलेन। इन दोनों की कटिंग आप अभी लगा सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से अभी जल्दी से ग्रो हो जाएगा। और देखिए पर्सलेन ये सब कटिंग से लगा हुआ है और अभी बारिश के मौसम में इसमें बहुत ज़्यादा अभी फ्लावरिंग हो रही है और देखिए कलर बहुत ज़्यादा खिल के आए हैं, तो इसे आप अभी लगा सकते हैं। अगला प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए ड्रैगन का। ये देखिए मैं ड्रैगन का कटिंग लगाई थी, तो उसका मैं कुछ अपडेट दे रही हूँ, देख सकते हैं। ये देखिए, ये है, इसमें रूट से निकल आए हैं, देख सकते हैं। तो इसकी कटिंग भी आपको कहीं से मिल जाए तो आप लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत दिखता है इसका प्लांट। और ये देखिए, ये टर्टल वाइन, इसकी कटिंग तो आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इसे आप फेंक दोगे तब भी ये बहुत जल्दी ग्रो कर लेता है और कुछ ही दिनों में पूरा आपका गार्डन भर देगा। आपका गमला तो भरेगा ही भरेगा, पूरे गार्डन में यही नज़र आएंगे। तो टर्टल वाइन प्लांट है जो बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। और अगला प्लांट है फ्रेंड्स, देख सकते हैं वांडरिंग जीव। बहुत ही खूबसूरत सा दिखने वाला ये प्लांट है वांडरिंग जीव। इसकी कटिंग आप बहुत ही आसानी से कोई भी सीज़न में आप लगा सकते हैं। और अभी तो बारिश का मौसम चल रहा है तो और भी बहुत जल्दी इसमें से रूट निकल आते हैं, रूट से निकल आएंगे, जो बहुत ही देखिए खूबसूरत लगता है इस तरह हैंगिंग पॉट में बिल्कुल झूमर की तरह नाचते गाते झूमते हुए। तो इसकी कटिंग भी आपको कहीं से मिल जाए तो आप आसानी से इसे अभी ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं रखी थी इसको, ना ही इसमें मिट्टी है ना ही देखिए पानी है, थोड़ा सा हल्का सा इसमें मिट्टी है, इसकी कटिंग बस रखी थी तो उसमें भी देखिए रूट से निकल आए हैं। मैं दूसरे पॉट में लगाऊंगी करके रखी थी, तो ये इतना मतलब बहुत जल्दी इसमें रूट से निकल आते हैं, बहुत जल्दी ग्रो भी हो जाता है। तो देख सकते हैं ये मैं रखी हूँ तो उसमें इसमें रूट्स निकल आए हैं, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। अभी अभी बारिश हुई है, बारिश की बूंदी इन पत्तियों में पड़ी है तो और उसमें खूबसूरती उसकी बढ़ा दी है। तो आप इसकी कटिंग अभी लगा सकते हैं। और अगला प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए कोलियस प्लांट की कटिंग है। देखिए इसकी कटिंग मैं लगाई थी कुछ दिन पहले, तो देख सकते हैं उसमें बहुत ही अच्छे से इसमें रूट्स निकल आए हैं, बहुत आसानी से ये भी ग्रो हो जाते हैं कोलियस। तो कोलियस की कटिंग भी आप अभी लगा सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये है ड्रेसिना, महात्मा ड्रेसिना के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी मैं कटिंग से ही ग्रो की हूँ और ये नीचे मिट्टी में क्यारी में लगा हुआ है फ्रेंड्स। तो बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला प्लांट है, इसे आप अपने गार्डन में ज़रूर सेट कीजिए। और नर्सरी में अभी काफ़ी महंगे मिलते हैं तो इसलिए इसकी कटिंग से लगाना ज़्यादा बेटर होगा। और ये है फ्रेंड्स, ये कैक्टस देख सकते हैं, ये भी क्यारी में ही लगा हुआ है। मेरे क्यारी में बहुत सारे ऐसे ऐसे प्लांट के कटिंग में लगाई हूँ क्योंकि स्पेस की कमी है। तो ये कैक्टस है, यहाँ पर से आप कट करके इसको आसानी से लगा सकते हैं, काफ़ी बड़ा इसका प्लांट होता है। और अगला प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए पर्पल हार्ट। तो देखिए मैं इसकी कटिंग लगाई हूँ, वो दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये सब कटिंग से ही ग्रो किए हुए हैं और इसमें पिंक कलर के छोटे से फ्लावर आते हैं फ्रेंड्स, छोटे छोटे इस तरीके से। तो इसकी लीफ ही कितनी सुंदर दिखती है, देख सकते हैं। तो मैं लगाई हूँ उसका, वो दिखा रही हूँ, देख सकते हैं। ये देखिए छोटे से बॉटल में, कंटेनर में मैं लगाई हूँ और बहुत ही अच्छे से इसमें ग्रो भी हो गए हैं। तो आपको इसकी कटिंग कहीं से भी मिल जाती है तो आप अभी ला के तुरंत लगा सकते हैं फटाफट से। जल्दी देर न कीजिए, जल्दी कीजिए, फटाफट लगाइए इन सब प्लांट की। अगला प्लांट है फ्रेंड्स, ये है रियो का प्लांट, इसे बोट लिली भी कहते हैं। तो ये मल्टीप्लाई होकर निकलते रहते हैं, तो उसमें से आप एक इस तरीके से निकाल के लगा सकते हैं, जो बहुत जल्दी ही आपके भी पार्ट को भर देगा। और बहुत ही आसानी से चलने वाला प्लांट है, लगने वाला प्लांट है फ्रेंड्स। और इसकी दूसरी वैरायटी है, ये देखिए वेरीगेटेड लिप्स, बहुत ही खूबसूरत दिखता है ये। ये देख सकते हैं पीछे पर्पल कलर है और ये भी मल्टीप्लाई होके देखिए नए नए प्लांट्स यहाँ से निकलते रहते हैं। तो इस तरीके से एक छोटा सा आप कहीं से भी ले आएँ तो उसको लगा देंगे तो बहुत जल्दी इस तरीके से पॉट पूरा भर देगा। तो आप आसानी से इसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए ड्रेसिना जो कटिंग से लगाई हूँ, तो यहाँ पर ड्रेसिना की जो देखिए खूबसूरती देखते ही बन रही है। और अभी बारिश की बूंदें इसकी लीव्स में पड़ी है तो वो और इसकी खूबसूरती को बढ़ाए हुए हैं। इसकी जो लीव्स ही है जो इसकी खूबसूरती बढ़ाए रहती है, तो इसकी भी कटिंग आप आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए टेंगल हार्ट, और टेंगल हार्ट तो ऐसा प्लांट है कि इसे फेंक भी दोगे ना तो भी आपके गार्डन में उग जाएगा और एक बार ले आओगे गार्डन में तो जाने का नाम ही नहीं लेता है। जैसे कि मैंने बताई टर्टल वाइन और ये टेंगल हार्ट दोनों एक ही प्रकार के प्लांट है फ्रेंड्स। तो ऐसे इसकी छोटी सी छोटी कटिंग आप लाओगे और देखिए मैं बता रही हूँ उस तरीके से भी लगाओगे तो आसानी से लग जाएगी। और इसे हमें गमले के ऊपर इस तरीके से रख भी देना है, रख भी देंगे तो भी ये आसानी से इसमें रूट्स बन जाएँगे, कुछ ही दिन में रूट्स बना लेंगे और बहुत जल्दी पॉट भी भर जाएगा। तो आप अभी लगा सकते हैं। और देखिए अगला प्लांट है, ये है लकी प्लांट और इसको जेड प्लांट कहते हैं, लकी प्लांट के नाम से भी जाना जाता है और काफ़ी शुभ माना जाता है वाला प्लांट।
आ रही हूँ मोनी।
तो इससे भी आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस तरीके से छोटे से कटिंग लेके आप लगा दीजिए जो आसानी से ग्रो हो जाते हैं। और अगला प्लांट है फ्रेंड्स, इधर ऊपर मैं रखी हूँ, ये स्नेक प्लांट है, इसे तो आप जानते हैं, देख सकते हैं। ये पूरा इसमें से बेबी प्लांट जो निकले हैं उसमें से एक एक निकाल के आप अलग अलग डिवाइड करके इसे लगा सकते हैं और लिप से भी इसे ग्रो कर सकते हैं। और ये है कलांचो, तो ये विंटर में फ्लावर देते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी खूबसूरत रहता है, रेड कलर का फूल आता है इसमें। तो आप अभी विंटर की तैयारी अभी से कर लीजिए, कलांचो को कटिंग से लगा सकते हैं। और ये देखिए ये है स्पाइडर प्लांट, काफ़ी खूबसूरत दिखता है ये भी, ये भी मल्टीप्लाई होते रहता है और काफ़ी घना भी हो जाता है। और यहाँ पर देखिए तुलसी का प्लांट उगा है और स्नेक प्लांट, आप स्नेक प्लांट को भी कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। और ये तो लीफ से भी ग्रो हो जाता है और मैंने अपनी कई वीडियो में दिखाया भी है, तो आप जाके मेरे लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं, स्नेक प्लांट के ऊपर है। और यहाँ पर सदाबहार के एक छोटे से प्लांट मैंने लगाई हूँ, बहुत ही सुंदर सा कलर है, देख सकते हैं। तो इसे भी आप बारिश के मौसम में कटिंग से लगा सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं ये देखिए यहाँ पर सिंगोनियम के प्लांट है और कैलेडियम है, इन सभी के प्लांट की कटिंग को आप अभी आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि अभी अगस्त का मंथ जाने वाला है और सितंबर आने वाला है। तो जल्दी कीजिए फटाफट से इसकी कटिंग। और जो बल्ब से तैयार होते हैं वो ये है कैलेडियम जो बल्ब से तैयार होते हैं, यानी कि इससे बल्ब से ही लगता है, तो आप इसे लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स अभी भी बारिश हो रही है, तो बारिश के मौसम में इन प्लांट सभी पौधों की आप कटिंग लगा सकते हैं, जो बहुत जल्दी ग्रो भी हो जाता है और आपको कुछ ही दिनों में आपके गार्डन को पूरा हरा भरा कर देगा। तो ये अंजवाइन है, तो आप इसकी भी कटिंग आसानी से लगा सकते हैं। एक मेडिसिनल प्लांट है, हर्बल प्लांट है और ऐसे छोटे से आप इसकी कटिंग ले लीजिए। और ये तो और ही बहुत ही कम केयर माँगता है, तो इसे आप आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसकी एक कटिंग लगा दी हूँ, इसमें एक छोटे से कंटेनर में लगाई हूँ। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये है कोलियस का प्लांट और मेरे पास तीन वैरायटी है कोलियस के और ये इसको मैं कुछ ही दिन पहले लगाई हूँ। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छी इसकी ग्रोथ हुई है और ये कटिंग से ही लगा हुआ है। ये देखिए और इसके फ्लावर भी आ गए हैं और ये दूसरा वाला देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लगता है। और कोलियस ऐसा प्लांट है जो आपके गार्डन में फूलों की कमी को पूरा करता है।
तो यहाँ पर देखिए तीसरा वैरायटी यहाँ पर, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो आप लोग को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अभी जल्दी कीजिए, अभी भी देर नहीं हुई है। जितने भी मैं प्लांट्स की कटिंग बताई हूँ वो आप भी अभी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.